हेलो फ्रेंड्स, मैं Amit Kumar knowledge track 24 online YouTube मंच पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी शानदार तरीके से चल रही होगी। फ्रेंड्स, जैसा कि अब सब कुछ क्लियर हो गया है, आपने एम्स के लिए फॉर्म भी भर दिया, आपने एम्स का अपडेटेड किस तरह के प्रश्न आएँगे उससे भी परिचित हो चुके हैं। साथ ही साथ सिलेबस का जो कन्फ्यूज़न था वह भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का सारा डाउट अब समाप्त हो गया होगा, क्योंकि आप लोग इस बात को अच्छे ढंग से अब समझ गए होंगे कि आखिर एम्स की जो होने वाली परीक्षा है उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएँगे। इसके बावजूद दिल्ली एम्स के द्वारा मॉडल क्वेश्चन आंसर जो कि जीके अवेयरनेस अर्थात जीके से रिलेटेड क्वेश्चन है, वो भी एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट जो कि कुछ फ्रेंड्स जुड़े हुए हैं तो उनके तरफ से कुछ मॉडल क्वेश्चन जो है का अवलोकन करने को कहा गया है। तो उसी क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे एज ए मॉडल क्वेश्चन के रूप में, और इससे इस बात की पूरी पुष्टि हो जाएगी कि आखिर आने वाले प्रश्न जो हैं जीके जनरल नॉलेज एवं जनरल अवेयरनेस के वो किस प्रकार के होंगे। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए, निसार पृथ्वी अवलोकन उपग्रह वर्ष 2024 में कहाँ से लॉन्च किया जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। दूसरा नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सोन नदी की उद्गम स्थल है? तो देखिए सोन नदी की उद्गम स्थल पूछा जा रहा है तो अमरकंटक की पहाड़ी हो गया। अमरकंटक की पहाड़ी से सोन ही नहीं तीन नदियां निकलती है, सोन, नर्मदा एवं महानदी। इसको याद रखने का सबसे अच्छा एवं स्पेशल ट्रिक्स है सोनम। याद रखिए कि सोनम कोई लड़की है और सोनम का जो है उद्गम वो अमरकंटक की पहाड़ी से हो रहा है। तो सोनम याद यह रखना है एकदम ट्रिक्स से कि अमरकंटक से निकलने वाली नदियां जो है उनकी नाम कौन-कौन से हैं, तो सोनम। तो देखिए सोनम में तीन अक्षर हैं और तीन नदियां जो है उद्गम, उद्गम होता है अमरकंटक से। सोनम, सो से हो गया सोन नदी, नौ से हो गया नर्मदा नदी और मौ से हो गया महानदी। तो उम्मीद करता हूं कि सोनम नाम के इस अक्षर से आप अमरकंटक से निकलने वाली तीनों नदियों के उद्गम स्थल को जरूर जान गए होंगे। साथ ही साथ यह भी प्रश्न अगर पूछ लिया जाए कि अमरकंटक की पहाड़ से कौन-कौन से नदियां निकलती हैं तो निश्चित रूप से आप सही जवाब दे पाएंगे एज ए सोनम को याद रख करके। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। फ्रेंड्स ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी प्रकार के प्रश्न जो है आपको आने वाले हैं, तो इसीलिए एज ए मॉडल क्वेश्चन के रूप में आप इसे समझ लीजिए या फिर आने वाले संभावित प्रश्न की श्रेणी में भी आप इसे रख सकते हैं, क्योंकि अब समय चूँकि काफ़ी कम बचा है, अपडेटेड सिलेबस भी आपके सामने आ गया है। आप लोगों ने अपने फॉर्म का जो करेक्शन विंडो ओपन हुआ था उसके माध्यम से भी देख लिया होगा। मैं हर बातों पर भी वीडियो नहीं बनाना चाहता हूं, क्योंकि बेवजह डिस्टर्ब करना मेरा कोई मकसद नहीं होता है। कुछ पढ़ाई से संबंधित चीज़ें और साथ ही साथ वैसी चीज़ें जो कि आपके लिए फ्रूटफुल हो और आपसे जितने भी फ्रेंड्स हैं जुड़े हुए हैं या फिर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो सबसे पहली बात कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्रिप्शन से आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि कोई भी वीडियो अगर अपलोड होता है या फिर मैं वीडियो को जो है अगर यूट्यूब पर अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच जाएगा। बेवजह वीडियो डालना, बेवजह वॉच टाइम बढ़ाना या फिर सब्सक्राइबर को बढ़ाना मेरा कोई उद्देश्य नहीं है। जैसा कि मैं पूर्व में भी कह चुका हूँ, मैं एक एम्स का गवर्नमेंट एम्प्लॉई हूँ और मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। बस मेरा मकसद आप लोगों का हेल्प करना है। अगर मेरी किसी भी वीडियो से आपको थोड़ा भी हेल्प हो जाती है, आपकी तैयारी में थोड़ा भी फ़ायदा मिलता है, तो मुझे इससे काफ़ी खुशी होती है और मुझे यह बहुत अच्छा लगता है कि आपकी तैयारी की भागीदारी में मैंने भी कुछ आपको हेल्प किया। तो बेवजह अपने वॉच टाइम को बढ़ाने के लिए, अपने सब्सक्रिप्शन और सब्सक्राइबर को बढ़ाने के लिए मैं वीडियो नहीं बनाना चाहता हूँ। छोटी मोटी जो भी चीज़ें हैं वो आज का जो डिजिटल और टेक्नोलॉजी का युग है उसमें बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स हैं जो कि खुद अपडेट हो जाते हैं, उन पर मैसेज पहुँच जाता है, उन तक जो है एग्जामिनेशन सेक्शन के द्वारा जो है ईमेल भेज दिया जाता है और वे भली भांति जो है खुद से जो है पढ़ करके समझ करके जो है अपडेट हो जाते हैं कि आखिर क्या हो रहा है। तो इसीलिए वीडियो मैं बेवजह नहीं डालता हूं और आपसे भी रिक्वेस्ट करना चाह चाहूँगा कि यदि आप अच्छे स्टूडेंट की श्रेणी में आना चाहते हैं या फिर सफलता पाना चाहते हैं तो बेवजह की वीडियो को मत देखिए। अगर आपके लिए फ़ायदेमंद है, फ्रूटफुल है तो उसे निश्चित रूप से देखिए। तो इसी क्रम में हम लोग एक मॉडल क्वेश्चन के रूप में पंद्रह क्वेश्चन का एक सीरीज आप तक लाया हूं, ताकि आपको ये पता चल सके कि आखिर किस प्रकार के जो है प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। तो इसी क्रम में चलिए देर न करते हुए हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री द्वारा वरुणा का अनावरण किया गया है, इसके बारे में निम्नलिखित में से क्या सच है? तो वरुणा जो है वो भारत का पहला पैसेंजर ड्रोन है। चलिए नेक्स्ट चौथा नंबर क्वेश्चन देखिए, वर्ष 2003 में किस भाषा को आठवीं अनुसूची के अंतर्गत लाया गया था? तो बोडो के, याद रखिएगा मैथिली, संथाली, बोडो और डोगरो। मैथिली, संथाली, बोडो और डोगरी, ये जो चार भाषाएँ हैं इसे बिरानवा संविधान संशोधन 2023 2003 के अंतर्गत जो है संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत अंतर्निहित किया गया था। तो याद रखिएगा कि आठवीं अनुसूची के अंतर्गत जो है कुल 22 जो है भाषाएँ हैं और इन 22 भाषाओं में वर्ष 2003 में जो है चार भाषाओं को सम्मिलित किया गया था, मैथिली, संथाली, बोडो और डोगरी। तो इसमें बोडो ऑप्शन में है, इसीलिए जो है इसका सही जवाब बोडो होगा। देखिए एम्स के जो एग्जामिनेशन आ रहे हैं उसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से जरूर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, अनुच्छेद, अनुसूचियाँ, इस सबको जरूर आप देख लें, भाग भी देख लें। इसके अतिरिक्त अगर आपको परेशानी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, आपको ट्रिक्स के माध्यम से मैं पूरे अनुसूची, अनुच्छेद और जो भी दिक्कतें आपको आ रही है मैं आपको ज़रूर जो है यूनिक तरीके से याद करवा दूंगा ताकि आप कभी भी भूल नहीं पाएंगे। चलिए नेक्स्ट देखिए पांचवा नंबर क्वेश्चन, कैबिनेट मिशन योजना का आगमन किस वर्ष हुआ था? तो याद रखिएगा 16 मई 1946। देखिए इस तरह की जो डेट वाइज क्वेश्चन है उसका वीडियो जो है एक अपलोडेड है, इसके बाद भी एक रिसेंटली मोस्ट जो है इम्पोर्टेंट वीडियो डेट संबंधित आएंगे, वो चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन का तैयारी क्यों ना कर रहे हों उसके लिए हिस्ट्री के सेक्शन हेतु वो काफ़ी फ़ायदेमंद होंगे। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि निश्चित रूप से आप अगर ऐसे फ्रूटफुल वीडियो आते हैं तो आप उसे ज़रूर देखेंगे, क्योंकि इससे आपका खुद का फ़ायदा होगा। तो देख पा रहे होंगे आप कि ये मॉडर्न हिस्ट्री से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है कि कैबिनेट मिशन योजना का आगमन कब हुआ, तो 16 मई 1946 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन छठा नंबर देखिए, दिल्ली सल्तनत काल में मजलस मजलिस ए खलवत क्या था? तो मजलिस ए खलवत जो था वो मंत्री परिषद को कहा जाता था। दिल्ली सल्तनत में मंत्री परिषद को मजलिस ए खलवत कहा जाता था। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखिए, बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा बाबरनामा का फारसी जो है अनुवाद वो अब्दुल रहीम खान ए खाना के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आठवां नंबर, सिक्किम में प्रतिवर्ष मनाए जाने वाला फसल उत्सव निम्नलिखित में से कौन सा है? तो लोसुंग। सिक्किम में जो प्रतिवर्ष फसल मनाया जाता है उसे लोसुंग कहा जाता है और यह फसल उत्सव है। जैसे बैसाखी हो गया, पंजाब में लोहड़ी हो गया, तो इस तरह की जो फसलें हैं जो कि नववर्ष के आवागमन पे नव फसल जब उगाया जाता है उसके खुशी में उत्सव के रूप में जो है मनाया जाता है। तो ठीक उसी प्रकार से जिस प्रकार की मैंने आपको बताया कि पंजाब में बैसाखी हो गया।
तो ठीक उसी तरह लोहड़ी हो गया, तो उसी प्रकार से सिक्किम में भी जो फसल उपजाया जाता है नए वर्ष के आवागमन पे या नई फसल उस वर्ष में स्टार्टिंग के एज ए फ़र्स्ट टाइम में कहिए तो वो फसल उत्सव को जो है लोसुंग कहा जाता है। याद रखिएगा लोसुंग। बिहू होगा नहीं असम में, सरहुल जो है होगा नहीं क्योंकि सरहुल झारखंड का है, और हरेला होगा नहीं, हरेला जम्मू में मनाया जाता है। <clears throat> तो इसका सही जवाब लोसुंग होगा। नंबर नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर वर्ष 2011 में माइक्रो फाइनेंस संस्थान की स्थापना की गई थी? तो वाई एच मालेगाम समिति। समिति से जुड़े हुए मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों की सीरीज भी हम आप तक लाने वाले हैं, जिससे कि आपको जानकारी मिल सके कि किस समिति की सिफारिश पे जो है कौन सा कार्य हुआ है। उसमें जो है आज़ादी से लेकर के अभी तक का टोटल जो है नोट्स के रूप में एज ए पॉइंट के रूप में वेल कनेक्ट कलेक्शन जो है हमारे पास अवेलेबल है। मैं चाहूँगा कि उस वीडियो को लाऊं ताकि आप जो है उसके माध्यम से पढ़ सके। चूँकि समय बहुत ही कम मिलता है ड्यूटी के बाद, साथ ही साथ एम्स का जो एग्जामिनेशन होने वाला है काफ़ी नज़दीक है, इसीलिए उतना सारा सिलेबस तो आपको अपडेट करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा, लेकिन जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं वीडियो पे बने रहिए, लगातार चैनल से जुड़े रहिए। तो यदि आप पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो ये गोवा में है। याद रखिएगा गोवा में जो है महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य है, जिसे कि भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य भी कहा जाता है। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी एक करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2022 में कौन सा देश पचासवें स्थान पर नहीं है? तो पाकिस्तान इसका सही जवाब होगा। बारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, कपिल देव की आत्मकथा, तो ये straight from the heart, straight from the heart जो है वो कपिल देव का आत्मकथा है। प्लेइंग इट माई वे बता दीजिए आप जल्दी से किसका है? तो ये सचिन तेंदुलकर का है। प्लेइंग इट माई वे जो है यह भी विभिन्न परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है, तो ये जो आत्मकथा है वो सचिन तेंदुलकर का है। The right of man Thomas Paine की आत्मकथा है। कई बार यह भी पूछा गया है कि द राइट ऑफ मैन के रचनाकार कौन है? तो थॉमस पेन, याद रखिएगा। इसके बाद तेरहवां नंबर क्वेश्चन देखिए, <clears throat> 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दिल्ली।
दिल्ली जो है आपका वो 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है। फ्रेंड्स, यदि आपने सेंसस को अच्छे ढंग से नहीं पढ़ा है तो निश्चित रूप से मैंने आपको पूर्व में भी बताया था कि सेंसस से प्रश्न जरूर आ जाते हैं, तो सेंसस को आप पढ़ सकते हैं। वो बहुत लंबा, बेजिल और जटिल टॉपिक नहीं है, आसान टॉपिक है और प्रश्न के आने की चूँकि मोस्ट प्रोबेबिलिटी रहती है, इसीलिए आप सेंसस को ज़रूर पढ़ लें। और यदि आपके पास नोट्स अवेलेबल नहीं है या फिर आप यूनिक तरीके से नहीं पढ़ पा रहे हैं या फिर आप पढ़ते हैं और बारंबार भूल जाते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, उससे संबंधित वीडियो भी मैं आपको बताऊंगा, ताकि एक बार यदि आप याद कर ले सेंसस को तो फिर कभी नहीं भूल पाएंगे। ज़रूर निश्चित रूप से आप कमेंट करके बताइए, मैं उस पर भी वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि जितने भी स्टूडेंट एम्स के लिए इस गवर्नमेंट जॉब को पाना चाहते हैं वे सफल हो सकें। चलिए चौदहवां नंबर प्रश्न देखिए, सुकन्या समृद्धि योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो ये 2015 में शुरू किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट अंतिम क्वेश्चन देखिए, उड़ीसा भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने की घोषणा किस वर्ष की गई थी? तो उड़ीसा भाषा को शास्त्रीय भाषा की दर्जा जो है वो 2014 में दिया गया था और इसकी घोषणा भी जो है 2014 में ही की गई थी। तो उम्मीद है कि ये सभी 15 प्रश्न को आप as a model question answer के रूप में निश्चित रूप से देखकर समझ गए होंगे कि इसमें सेंसस, करंट अफेयर्स से जुड़े प्रश्न के साथ साथ परंपरागत जीके से भी रिलेटेड प्रश्न पूछे गए हैं। अभी हाल ही में जो एम्स भोपाल के द्वारा एग्जामिनेशन कॉमन रिक्रूटमेंट के अंतर्गत हुआ था, जिससे संबंधित प्रश्न भी हम लोग यूट्यूब पर आपके लिए लाए थे, जिसमें कि 12 से अधिक LDC, store keeper, driver, dietitian समेत अन्य विभिन्न प्रकार के 12 से अधिक पोस्ट के लिए एक कॉमन एग्जामिनेशन लिया गया था। उसमें आप देखे होंगे कि करंट अफेयर्स से अच्छा खासा प्रश्न पूछा गया था और latest up to date current affairs पूछा गया था। तो ऐसे में मैं आपको निश्चित रूप से आगाह करना चाहता हूं, आपको यह बतलाना चाहता हूं कि यदि आप करंट अफेयर्स को इग्नोर कर रहे हैं तो ऐसा ना करें। करंट अफेयर्स से प्रश्न जो हैं दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर, कम से कम चार महीने का जो करंट अफेयर्स है उसे ज़रूर आप नोट्स कर लें, चाहे आप प्रतियोगिता दर्पण से पढ़ते हो या फिर सामान्य ज्ञान दर्पण से पढ़ते हो, आप अपना खुद का एक नोट्स बना लें। और मिनिमम जो है चार मंथ का, जो दिसंबर से पहले का चार मंथ है उन सभी का जो है, अगर आप सिक्स मंथ का कर लेते हैं तो निश्चित रूप से श्योर हो जाइए कि यदि अगर करंट पूछा जाएगा तो आप ज़रूर जो है बना पाएंगे। अगर ओल्ड रहेगा उससे अधिक तो सबके लिए स्किप होगा, तो वो आपसे भी स्किप होगा, उसकी चिंता ना करें। लेकिन जनरली छः मंथ का कहने का अर्थ ये हुआ कि जून से लेकर के दिसंबर तक का करंट अफेयर्स जो है most important VVI topic section जो भी करंट अफेयर्स से, चाहे वो नेशनल इंटरनेशनल इवेंट हुए हों, उन्हें आप ज़रूर जो है देख लें, क्योंकि सफलता में जो है करंट अफेयर्स का एक बहुत बड़ा हाथ होता है। करंट अफेयर्स को वही स्टूडेंट बना पाते हैं जो कि लेटेस्ट अप टू डेट होते हैं। आप चाहे कितनों ही पढ़ने में अच्छे क्यों ना हो, आपने पूर्व से तैयारी कर रखी है, लेकिन करंट अफेयर्स से आप अपडेट नहीं हो पा रहे हैं तो वो आप प्रश्न जो है गलत हो जाता है। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप करंट अफेयर्स के सेक्शन को भी इग्नोर ना करें। पिछले सिक्स मंथ के अर्थात जून से लेकर के दिसंबर तक के करंट अफेयर्स को ज़रूर देख लें। और यदि आपके पास करंट अफेयर्स का दिक्कत है, आप नहीं बना पा रहे हैं या फिर अवेलेबल नहीं है मैगजीन आपके पास, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। छः महीने का मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स का भी section notes as a P notes जो है वो हैंड रिटन नोट्स जो है अवेलेबल है, जिससे कि विभिन्न परीक्षाओं में कई बार प्रश्न पूछा गया है। निश्चित रूप से मैं अपनी उस कॉपी या डायरी से आपको अपलोड करके करंट अफेयर्स जो छः महीने के अपडेटेड हैं उसे भी मैं ज़रूर आपको बता दूंगा। फ्रेंड्स, चूँकि मैं भी फ़िलहाल में बीपीएससी और यूपीएससी दोनों को फोकस कर रहा हूं, तो यही कारण है कि मैं करंट से भी अप टू डेट रहता हूं। तो यदि आपको करंट में भी परेशानी हो रही है, कुछ दिक्कतें आ रही हैं, तो ज़रूर आप करंट अफेयर्स के बारे में भी कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। इसके अतिरिक्त आपको कौन सा टॉपिक परेशान कर रहा है या फिर आप नहीं समझ पा रहे हैं, या फिर आप कौन से सब्जेक्ट या टॉपिक्स को लेकर के आपको ये मन में दुविधा हो रही है कि मेरा प्रिपरेशन नहीं हो पा रहा है, तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। आपके लिए वीडियो मैं ज़रूर जो है लाने का प्रयास करूंगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो।